इस वीडियो में हम देखेंगे कॉन्सेप्ट हाइपरनेशन का और हम ये देखेंगे कि हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हाइपरनेशन कैसे टर्न ऑन करते हैं और उसके फर्दर ऑप्शंस क्या हैं। एक डॉक्यूमेंट में हाइपन्स का क्या कॉन्सेप्ट होता है? लाइक फॉर एग्जांपल मैं अपनी फ़ाइल पे हूँ, फ़ाइल मैंने खोली हुई वर्ड ज़ीरो थ्री डैश वन। आप चाहें तो अपना कोई डॉक्यूमेंट यूज़ कर सकते हैं, वरना ये फ़ाइल डाउनलोड कर लें वेबसाइट से। मैं यहाँ पर अपनी पैराग्राफ की फ़र्स्ट लाइन पे हूँ और मेरे पास इस लाइन के एंड पे एक वर्ड आ रहा है दिस. फॉर एग्जांपल कि मेरे पास मार्जिन के एंड पे इतनी जगह नहीं रही तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर हाइफन इंसर्ट करूँगा ताकि हाइफन शो करे कि जो मेरा वर्ड है वो मार्जिन की कमी की वजह से पूरा नहीं आया, तो यहाँ हाइफन इंसर्ट करके वर्ड की कॉन्टीन्यूटी को शो किया है ऑन द नेक्स्ट लाइन. यह है कॉन्सेप्ट हाइफनेशन का। इसको मैं अंडू करता हूँ। और कि हमने देखा था कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हमें ये अपॉर्चुनिटी भी देता है जब हम हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट सीख रहे थे कि आप अपने पैराग्राफ को जस्टिफाई अलाइन कर सकते हैं ताकि दोनों साइड से लेफ़्ट मार्जिन और राइट मार्जिन बिल्कुल इक्वल नज़र आए। But at the same time हमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हाइपरनेशन भी अलाउ करता है अपने डॉक्यूमेंट्स में, तो हम देखेंगे कि हम हाइपन्स कैसे इंसर्ट करते हैं ऑटोमेटिकली और मैनुअली अपने डॉक्यूमेंट में। मैं आऊँगा टूल्स पे, यहाँ से आऊँगा लैंग्वेज, और हमारे पास यहाँ लास्ट ऑप्शन है हाइपरनेशन, और ये डॉट्स शो करें कि मेरे पास एक फर्दर डायलॉग बॉक्स या विंडो खुलेगी। इसको मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास हाइपरनेशन का डायलॉग बॉक्स खुल गया। अब इसमें मेरे पास कुछ ऑप्शन हैं। ऑटोमेटिकली हाइपरनेट डॉक्यूमेंट, अगर मैं इसको चेक कर दूंगा तो क्या करेगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ऑटोमेटिकली मेरे पूरे डॉक्यूमेंट में जहाँ जहाँ हाइपन्स इंसर्ट हो सकती हैं वहाँ पर इंसर्ट कर देगा और वर्ड को ब्रेक पार्ट कर देगा। दूसरा ऑप्शन है हमारे पास हाइपरनेट वर्ड्स इन कैप्स, यानी कि जो कैपिटल वर्ड्स हैं उनको भी हाइपरनेट कर दें। अगर मैं इसको अनचेक कर दूंगा तो जो कैपिटल वर्ड्स होंगे उनको ये हाइपरनेट नहीं करेगा। फिर है हमारे पास हाइपरनेशन जोन। हाइपरनेशन जोन होती है वो डिस्टेंस जो आप राइट मार्जिन से सेट करते हैं। इसको आप अगर वाइड कर देंगे तो हाइपन्स कम से कम इंसर्ट होंगी, अगर आप इसको नैरो कर देंगे तो हाइपन्स ज़्यादा इंसर्ट होंगी। बट इससे क्या होगा कि जो आपका टेक्स्ट है वो राइट मार्जिन से ज़्यादा अलाइन नज़र आएगा। जैसे इस केस में अभी जो एजेस हैं वो काफ़ी रफ हैं, तो अगर मैं इसको नैरो कर दूंगा तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाएंगे एजेस। फिर हमारे पास लास्ट ऑप्शन है limit consecutive hyphens to. Default में सेटिंग होती है नो लिमिट, कि आपने कोई लिमिट नहीं किया वहाँ कि कितनी हाइफन्स अप्लाई करें। बट अगर आपका डॉक्यूमेंट नैरो है, मींस के स्पेस उसकी मार्जिन्स कम है लेफ़्ट टू राइट, तो आप इसमें आइडली लिमिट्स अप्लाई करेंगे ताकि आपके जो वर्ड्स हैं वो ज़्यादा फ्रेगमेंटेड ना नज़र आए। जितना नया डॉक्यूमेंट होगा ये उतनी ज़्यादा हाइफन से अप्लाई करना शुरू कर देगा और जितनी ज़्यादा हाइफन्स होंगी आपका सेंटेंस उतना ज़्यादा फ्रेगमेंटेड यानी उतने ज़्यादा पीसेस में नज़र आना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे इसको ऑटोमेटिकली नहीं करता, मैं करता हूँ कि हम लोग इसका मैनुअल देख लेते हैं। मैं करूँगा क्लिक मैनुअल पे और यहाँ पर इसने मुझे जो पहला वर्ड दिखाया कि उसको उसने हाइफनेट कर दिया है मेंबर। अगर मुझे ये एक्सेप्टेबल है मैं कर दूँगा येस, नहीं एक्सेप्टेबल ये तो मैं नो कर दूँगा, ये अगले वर्ड पर जंप कर जाएगा। इसको मैं करता हूँ कैंसिल, तो देखें इसने मेंबर को दोबारा जिस पोजीशन में वो पहले था वहाँ पर ले गया। तो ये था कॉन्सेप्ट हमारा हाइफनेशन का और हम किस तरह माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में इसको यूज़ करते हैं और इसकी सेटिंग्स। ऑल्दो मैं प्रेफर करूँगा अपने डॉक्यूमेंट में यूज़ करना जस्टिफाई अलाइन। जस्टिफाई अलाइन में जैसे हमने पहले देखा था कि बिटवीन द वर्ड्स वो एक्स्ट्रा स्पेसेस ऐड करके दोनों एजेस को स्मूथली अलाइन कर देगा लेफ्ट और राइट। बिकॉज हाइपरनेशन का फीचर हमारे पास अवेलेबल है तो इसलिए मैंने यहाँ शो किया था कि हाइपरनेशन हम किस तरह करते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में।